Hi guys welcome back to my channel guys आज की वीडियो में मैं आपके साथ जशन की वीडियो शेयर करूंगी। जशन को करवाया मैंने हेयर वॉश और हेयर वॉश के लिए मैंने यूज़ किया है Indulekha Shampoo. तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ हेयर वॉश की वीडियो शेयर करूंगी। Indulekha Shampoo का रिव्यू प्लस डेमो आपके साथ दोनों शेयर करूंगी। होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज़ बिना टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइस जशन को हेयर वॉश करवाने के लिए मैंने Indulekha Shampoo का यूज़ किया। इसे मैंने लोकल मार्केट स्टोर से बाय किया है। सिर्फ दो रुपये में आपको इसका एक पाउच मिल जाएगा। अगर आप इसे पहली बार यूज़ कर रहे हैं तो सबसे पहले आप पाउच ही यूज़ करें। आपको ये वाला शैम्पू इतना ज़्यादा अच्छा लगेगा कि आप फिर आप इसकी बड़ी पैकेजिंग बाय करेंगे। आयुर्वेदिक शैम्पू है और इतना अच्छा शैम्पू है। अगर आपका हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हो रहा है तो आप Indulekha Shampoo और ऑयल दोनों यूज़ करें। रेगुलर यूज़ से आपके हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। हेयर से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन है ये वाला शैम्पू, तो इसे आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हो रहा है, डेंड्रफ की प्रॉब्लम है, इचिंग की प्रॉब्लम है, तो मैंने जशन को हेयर वॉश करवाया। जैसे कि आप सबको पता है कि जशन एक सिख बॉय है, तो सबसे पहले मैं उसके जूड़े को ओपन कर रही हूँ, उसकी ब्रेड को ओपन कर रही हूँ। जशन को मैं वीक में दो बार हेयर वॉश करवाती हूँ क्योंकि उसके बाल काफ़ी ज़्यादा लंबे हैं तो बहुत जल्दी उसके बाल गंदे हो जाते हैं। वैसे भी हमें वीक में दो बार हेयर वॉश ज़रूर करना चाहिए। आप इस शैम्पू को ऑनलाइन ऑनलाइन भी बाय कर सकते हैं और लोकल मार्केट स्टोर से भी बाय कर सकते हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम इसे यूज़ करें तो पाउच ही आप यूज़ करें। अगर आपको अच्छा लगे तो फिर आप इसकी बड़ी पैकेजिंग बाय कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं जशन के बालों को वेट कर रही हूँ, अच्छी तरह से उसके बालों में पानी डाल रही हूँ। काफ़ी अच्छा शैम्पू है, काफ़ी अच्छा लेदर भी करता है। मैंने इसके दो पाउच यूज़ किए हैं और इतनी अच्छी इसकी झाग हुई है ना। अगर आपने अपने बालों पर ऑयलिंग बहुत ज़्यादा की हुई है फिर आपको ज़्यादा पाउच भी लग सकते हैं, बट मैंने जशन के बालों में इतनी ज़्यादा ऑयलिंग नहीं की थी तो दो शैम्पू ही मैंने यूज़ किए हैं। समर एंड विंटर दोनों में आप ये वाला शैम्पू यूज़ कर सकते हैं। इसकी स्मेल काफ़ी ज़्यादा लाइट है, काफ़ी अच्छी इसकी स्मेल है। अगर आप साथ में इसका ऑयल भी यूज़ करेंगे ना तो आपको और भी ज़्यादा अच्छे वाले रिजल्ट देखने को मिलेंगे। अगर आपके हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हो रहा है, अगर आपको डेंड्रफ की प्रॉब्लम है, आपके बालों की लेंथ इंक्रीज़ नहीं हो रही है, न्यू हेयर ग्रोथ नहीं हो रही है, तो आप ये वाला शैम्पू और ऑयल ज़रूर ट्राई करके देखें। एक महीना रेगुलर अगर आप इसे यूज़ करेंगे ना, साथ में अपने बालों पर ऑयलिंग भी करेंगे और हफ्ते में दो बार आपको शैम्पू करना है, तो आपके हेयर से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। आपके बालों की लेंथ भी इंक्रीज़ होगी, न्यू हेयर ग्रोथ भी होगी, हेयर फॉल भी कम होगा।
हेयर फॉल होने का कारण यही है कि हम अपने बालों की अच्छी केयर नहीं करते हैं, टाइम पर हेयर वॉश नहीं करते, अपने बालों को बहुत ज़्यादा ड्राई रखते हैं या फिर आप हीटिंग टूल्स का यूज़ अगर बहुत ज़्यादा करते हैं तो भी हो सकता है कि आपके हेयर फॉल हो रहा है, आपके बाल रफ रह रहे हैं, ड्राई रह रहे हैं या फिर आपको डैंड्रफ, इचिंग, स्कैल्प इन्फेक्शन की प्रॉब्लम है। तो इसके लिए ना हमें अपने बालों का ख़ास ध्यान रखना चाहिए। टाइम पर आप ऑयलिंग कीजिए, ब्रेड बनाकर रखें, अपने बालों को कवर रखें, हफ्ते में दो बार हेयर वॉश ज़रूर करें। जो शैम्पू आपको अच्छा लगता है वो आप यूज़ कर सकते हैं। मुझे Indulekha Shampoo अच्छा लगा है। आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा लेदर कर रहा है। काफ़ी टाइम से मैं यूज़ कर रही हूँ। मैं अपने बालों पर भी Indulekha Shampoo काफ़ी बार यूज़ कर चुकी हूँ। मुझे इसके रिज़ल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे, तो मुझे लगा कि मुझे आपके साथ इसका एक रिव्यू प्लस डेमो ज़रूर शेयर करना चाहिए। तो देखिए कितनी अच्छी जशन के बालों में इसकी झाग हुई है। जशन के बालों की लेंथ बहुत ही ज़्यादा लंबी है। जशन के बाल काफ़ी ज़्यादा लंबे हैं। तो गाइज़ अगर आपके भी हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हो रहा है, कोई भी शैम्पू आपको सूट नहीं करता है, तो आप Indulekha Shampoo ज़रूर ट्राई करके देखें। आपको इसके रिज़ल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगेंगे। प्लस साथ में इसका जो ऑयल है वो भी यूज़ करें, फिर आपको और भी ज़्यादा अच्छे रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। तो देखिए मैंने जशन को हेयर वॉश करवा दिया है। अब लास्ट में मैंने उसके बन बना देना है। जशन के बालों पर मैं कोई भी हीटिंग टूल का यूज़ नहीं करती हूँ। नेचुरली मैं उसके बालों को एयर ड्राई होने देती हूँ। हफ्ते में दो बार मैं उसके बालों पर ऑयलिंग ज़रूर करती हूँ, जिस वजह से उसके बाल इतने ज़्यादा लॉन्ग, स्ट्रॉन्ग एंड हेल्दी बाल हैं। तो गाइज़ अगर आप भी हेल्दी बाल पाना चाहते हैं तो आपको भी अपने बालों की रूटीन चेंज करनी पड़ेगी, अपने बालों का ख़ास ध्यान रखना पड़ेगा। ऑयलिंग अपने बालों पर टाइम पर करें, अपने बालों को बहुत ज़्यादा खुला ना छोड़ें, ब्रेड बनाकर रखें, कवर करके रखें। इसके अलावा शैम्पू एंड कंडीशनर अपने बालों पर ज़रूर यूज़ करें, ऑयलिंग टाइम पर करें तो आपकी हेयर से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। होप गाइज़ आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। Thanks for watching.